दिनाख 28 जून 2020 के दर्मियानी रात में ग्राम मानपुरा गुज़ाती के राधेशाम चौधरी के घर की बाखर में फाटक तोड़ कर 14 बोरी सोयाबीन एवं 6 बोरी गेहु की 50-50 किलो वज़िंग की दवाई फेकने का स्पेयर पंप आधि कीमती 45,000 रुपे को ग्याद चोरी कर ले गए थे फर्यादी की रिपोर्ट पर अपराध पंजीवत किया जाकर विवेशना मिलिया गया संपंती संबंदी अपराधो की रोक्थाम एवं प्रभारी अंकुष लगाय जाने के संबंद में जिला राजगर के उर्जवान पुलस अधिक्षक श्री प्रदीप शर्मा दुआरा सततर निर्देश दिये कैं तता श्रीमान अतिरेक्थ पुलस अधिक्षक महादय श्री एन एस सिसोधिया एवं श्रीमान अनुवेभागी अधिकारी पुलस महादय नर्सिंगर श्री भारतेंदु शर्मा दुआरा भी संपंती संबंदी अपराधो की रोक्थाम वह अपराधियों की धर पकड़ श्रीमान पुलस अधिक्षक महादय दौरा संपंती संबंदी मामलों में लगतार मॉनेटरिंग की जाकर नर्देश दिये गए जिनके पालंक में संपंती संबंदी अपराधो की रोक्थाम एवं अपराधियों की धर पकड़ हेतू थाना स्थर पर टीम गठित की गए प्र पूश्टाच की गए पूश्टाच पर इर्फान पिता इनायत खान एवं असफाक खान निवासी गन ग्राम बकाय नथाना काला पीपल जिला शाजपुर के द्वारत चोड़ी करना पताया क्या राजगर समकेश अहिरवार के रिपोर्ट सामान बढ़ने गाती है तो वो मामला पेंडिंग था उसमें एक अफचर पकड़ लिया था तो हमारे कप्तान साहब बरेश्ट अधिकारी इसका बड़ा माइडरिंग करते हैं डेली पूश्टाच करते हैं कि इसमें नकब जनी में क्या हुआ अपरेल में क्या हुआ दोका जड़ी हुमति इसमें टीम गठत की यह तो बड़ी बारी की ज़नोंने पता किया तो उसमें लिए गाव में ने कबाद भी प्रोथसायत क्यों कर रही पुलिस कि सीची लगाना चाहिए उन्होंने जो अपने घर पे कि सीची लगवाया था उसमें पुटे जा गए थे लेक इनकी यह क्या यह सातिर अपरादिय हैं उसने बताया कि साथ हम उसके साथ रहे के इन लोगों ने गुंगा थाना बोपाल जिला साजा प्रू जिला सीहोर जिला के आसपाट जो बांडरी है सब जोगे चोड़ी करते बैसों चुराते थे जिसका